Welcome back guys, मैं हूं महेंद्र और आप देख रहे हैं क्रेजी ट्रिक्स विद महेंद्र। तो ये जो वीडियो है हमारा, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि जितने भी प्रसिद्ध खिलाड़ी होते हैं या सम्मान जिनको अवार्ड मिला है वो व्यक्ति है, तो उनका जो जन्म स्थान है या फिर वो किस शहर से या किस सिटी से बिलोंग करते हैं, उस चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। क्योंकि लास्ट में कुछ व्यापम के पेपर हुए थे, उनके अंदर इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए थे कि कौन से खिलाड़ी का कहाँ से संबंध है। तो उन्हीं चीज़ों को देखते हुए हमने MP POLICE के लिए और अभी जो हाईकोर्ट की एग्जाम्स आ रही है, इन सभी को देखते हुए यह सीरीज हम लेके आए हैं। तो देखिए यहाँ पर अपन देखेंगे कि प्रसिद्ध कुश्ती खिलाड़ी हंसाबेन राठौड़, यानी कि यहाँ पर किसका पूछ रहा है कि प्रसिद्ध जो कुश्ती के खिलाड़ी है उनका नाम क्या है, हंसाबेन राठौड़। तो यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन तो हमारा यही हो गया कि हंसाबेन राठौड़ जो है उनका संबंध किससे है, तो उनका संबंध कुश्ती से है। क्लियर हुआ। उसके बाद में हम आगे आते हैं, इसमें ये देखेंगे कि वो किस शहर से आते हैं या फिर वो कहाँ से आते हैं, है ना। तो उनका जो संबंध है वो कहाँ से है, इंदौर से है। तो प्रसिद्ध कुश्ती खिलाड़ी हंसाबेन राठौड़ का संबंध कहाँ से है, इंदौर से है। और अगर हम देखें देख सकते हैं कि 2021 की जो विश्व कुश्ती चैंपियनशिप हुई थी ये कहाँ पर हुई थी, तो ये हुई थी हंगरी के अंदर। इसी तरीके से जो हमने क्वेश्चन लिए हैं यहाँ पर, तो उन क्वेश्चनों में हर क्वेश्चन में डबल क्वेश्चन है। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए आप, प्रसिद्ध पैराशूटर रूबीना फ्रांसिस, तो यानी कि यहाँ पर इस तरीके से आ जाता है कि पैराशूटर जो है रूबीना फ्रांसिस जो है वो किस खेल से या किस चीज से जुड़ी हुई है, तो वो क्या है, पैराशूटर है। और उनका पूछा गया है कि उनका संबंध किस शहर से है, है ना। तो हमको संबंध बताना है, तो उनका संबंध जो है वो कहाँ से है, जबलपुर से है। तो पैरा ओलंपिक की अगर हम बात करते हैं तो पैरा ओलंपिक क्वालिफाई करने वाली ये पहली शूटर है। यानी कि इस तरीके का भी क्वेश्चन आ सकता है कि पैरा ओलंपिक क्वालिफाई करने वाली पहली शूटर कौन है, तो वो है रूबीना फ्रांसिस। और अगर इनकी बात की जाए कि रूबीना फ्रांसिस का संबंध किससे है, तो पैरा शूटर से है। बात की जाए कि इनका संबंध किस शहर से है, तो वो जबलपुर से है। और ये जो इस बार की जो पैरा शूटर की जो ओलंपिक हुआ था ये पेरू में हुआ था, और पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप में इनने स्वर्ण पदक जीता था। तो रूबीना फ्रांसिस ने पैरा ओलंपिक शूटिंग में कौन सा पदक जीता था, स्वर्ण पदक जीता था। और पैरा ओलंपिक क्वालिफाई जो हुआ था ये कहाँ पर हुआ था, पेरू में हुआ था। और ये इस तरीके का पदक पाने वाली पहली महिला है। क्लियर हुआ। तो ये इसमें एक क्वेश्चन हमने लिया है, लेकिन उसके अंदर चार से पांच क्वेश्चनों को हमने कवर किया है। अब यहाँ पर आगे देखते हैं कि प्रसिद्ध शूटर सुनिधि चौहान, यानी कि कौन है, सुनिधि चौहान क्या है, शूटर है, है ना, शूटर है। तो इस तरीके से भी पूछा जाता है कि सुनिधि चौहान का जो संबंध है किस खेल से जुड़ा हुआ है, तो वो शूटर से है। तो एक चीज तो यही याद रखना है। अब यहाँ पर पूछा है किस शहर की निवासी है वो, ये किस शहर से या कहाँ से आती है, तो ये कहाँ से है, भोपाल से। बहुत ज़्यादा आईएमपी क्वेश्चन है। और ये जितने भी सभी क्वेश्चन हैं इनकी PDF भी आपको मिल जाएगी, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। और साथ में यहाँ पर ये इस तरीके से जो है नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये आपको मिल जाएगा कि ये इनके आंसर कौन से क्या है, ताकि आपको बाद में PDF को पढ़ने में आसानी हो।
अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखते हैं, प्रसिद्ध शूटर ऐश्वर्य प्रताप सिंह का संबंध कहाँ से है? तो अब मैं बार-बार इस चीज़ को नहीं बताऊंगा, आप समझ गए होंगे कि हर क्वेश्चन में हमारे एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन छुपे हुए हैं कि ऐश्वर्य प्रताप सिंह किस खेल से जुड़े हुए हैं, तो वो शूटिंग से जुड़े हुए हैं। अब उनका डायरेक्ट हम बताएंगे कि वो किस शहर से है, तो वो कहाँ से है, खरगोन से है। तो ऐश्वर्य प्रताप सिंह कहाँ से बिलोंग करते हैं, खरगोन से। ऑलराउंडर महिला क्रिकेट पूजा वस्त्रकार, यानी कि महिला क्रिकेट से पूजा वस्त्रकार क्या खेल खेलती है, तो वो क्या खेलती है, क्रिकेट खेलती है। इनका संबंध किस शहर से है, तो जो पूजा वस्त्रकार है इनका जो संबंध है वो है शहडोल से। कहाँ से है, शहडोल से। टोक्यो ओलंपिक में भाग लेने वाली हर्षिता तोमर मध्य प्रदेश के किस जिले की रहने वाली है? तो पहली चीज तो यही होगी कि इनने कौन से ओलंपिक में भाग लिया था, तो इनने टोक्यो ओलंपिक के अंदर भाग लिया था। और ये कौन है, हर्षिता तोमर जो है ये कहाँ की रहने वाली है, इस तरीके से हमसे पूछा गया है, तो होशंगाबाद की रहने वाली है। तो हमको बताना है हर्षिता तोमर का संबंध किस शहर से है, तो होशंगाबाद से है। क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन हम देखते हैं, प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी यश रायकवार। ये बहुत बार पूछा जाता है कि यश रायकवार जो है वो किस खेल से जुड़े हुए हैं, तो यश रायकवार बैडमिंटन से जुड़े हुए हैं, ये हमको याद रखना है। इनको सिर्फ इनके जिलों का ही नाम याद नहीं रखना है, हमको ये किस खेल से जुड़े हुए हैं ये भी नाम याद रखना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी यश रायकवार किस जिले से संबंधित है, तो यहाँ पर अगर हम जिले की बात करते हैं तो धार से संबंधित है, यानी कि यश रायकवार का संबंध कहाँ से है, धार से है। क्लियर हुआ। अब देखिए आगे, श्री विनय मुकाती किस जिले से संबंधित है। अब विनय मुकाती के बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखोगे कि विनय मुकाती किस चीज से जुड़े हुए हैं। इनका हम यहाँ पर जो डिस्कस कर रहे हैं तो ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक ऐसी हस्ती तो है जिनके बारे में हम यहाँ पर आज पढ़ रहे हैं। तो विनय मुकाती जी का जो संबंध है वो कहाँ से, वो भी धार से है। विनय मुकाती जी का संबंध कहाँ से है, धार से है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर डी। मध्य प्रदेश की पर्वतारोही आंचित्य रानी का संबंध किस जिले से है? मध्य प्रदेश की पर्वतारोही आंचित्य रानी का संबंध किस जिले से है, ऐसा हमसे पूछा गया। तो पहली चीज तो यही होगी कि आंचित्य रानी जो है ये क्या है, एक पर्वतारोही है। और अगर इनके संबंध की बात करते हैं हम कि किस जिले से आती है, तो ये होशंगाबाद से आती है। क्लियर हो गया होगा अब तो आपको। अब हम क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं हमारा, मध्य प्रदेश के पर्वतारोही पार्थ पटेल। तो वहां पर हमने महिला की बात की थी और यहाँ पर पार्थ पटेल की बात कर रहे हैं। तो पार्थ पटेल का जो संबंध है वो आता है होशंगाबाद से। ये दोनों होशंगाबाद से पर्वतारोही, यानी कि ज्यादातर अगर दोनों का आता है क्वेश्चन, आपको याद नहीं रहता है कि मेल या फीमेल किसकी बात कर रहे थे, नाम अगर आपको याद नहीं रहता तो इतना याद रखना है कि इनका जो संबंध है वो होशंगाबाद से है।
हाल ही में आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल किए गए नितिन मेनन, किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर? आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल किए गए, ये चीज याद रखना है। अगर क्वेश्चन आता है कि नितिन मेनन को किस में शामिल किया गया है, तो वो किया गया है आईसीसी के एलिट पैनल के अंदर इनको शामिल किया गया है। अब इनके बारे में बता देते हैं कि इनका जो नितिन मेनन जी का संबंध है वो कहाँ से है, तो वो है इंदौर शहर के अंदर से। क्लियर हुआ। प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी विवेक सागर प्रसाद मध्य प्रदेश के किस शहर से संबंधित है? प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी विवेक सागर प्रसाद जी जो है, यहाँ पर ये चीज याद रखनी है कि विवेक प्रसाद कौन से खेल से जुड़े हुए हैं? हॉकी से जुड़े हुए हैं। और इनका अगर संबंध की बात की जाए तो विवेक प्रसाद जी का संबंध कहाँ से है? इटारसी के अंदर से है, और इटारसी सबसे बड़ा जंक्शन है। तो हॉकी खिलाड़ी विवेक प्रसाद जी किस शहर से संबंधित है? वो है इटारसी के अंदर से। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रसिद्ध पर्वतारोही मधुसूदन पाटीदार, मधुसूदन पाटीदार के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन बने हैं गाइस, बहुत ज्यादा। तो मधुसूदन पाटीदार का संबंध किस खेल से है, इस तरीके से जुड़ा जाता है कि उनको किस वजह से जाना जाता है, तो वो एक पर्वतारोही है, इस वजह से मधुसूदन पाटीदार जी को जाना जाता है। और उनका संबंध अगर हम देखते हैं किस शहर से, तो वो है इंदौर शहर के अंदर से। प्रसिद्ध पैरा खिलाड़ी गौरांशी शर्मा, ये क्या है? पैरा खिलाड़ी है गौरांशी शर्मा। तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि हम जो क्वेश्चन कर रहे हैं वो डबल क्वांटिटी में कर रहे हैं, क्योंकि मैंने जो क्वेश्चन को यहाँ पर बनाया है फॉर्मेट, वो इसी तरीके से बनाया है कि आप एक क्वेश्चन पढ़ो लेकिन आपको उसके बारे में दो चीज़ें याद रहे। अगर मैं डायरेक्ट यहाँ नाम दे देता कि प्रसिद्ध गौरांशी शर्मा किस जिले से संबंधित है, तो आपको ये चीज़ याद ही नहीं रहती कि पैरा खिलाड़ी है या फिर पर्वतारोही है क्या है। इसलिए जानबूझ करके इस तरीके का ऑप्शन यहाँ पर फिट किया गया है कि आपको ये चीज़ याद रहे, क्लियर हो जाए। ठीक है, पैरा खिलाड़ी है ये, और ये क्या खेलते हैं, तो ये बैडमिंटन खेलते हैं गौरांशी शर्मा। ठीक है, और ये कहाँ से है, अगर अपन इनकी बात करते हैं तो ये है भोपाल शहर से। क्लियर हुआ। प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी हर्षवर्धन तोमर, हर्षवर्धन तोमर किस खेल से जुड़े हुए हैं, तो ये जुड़े हुए हैं बास्केटबॉल से, बास्केटबॉल से। ठीक है, लेकिन अगर इनकी यहाँ पर पूछ क्या रहा है हमसे क्वेश्चन में कि किस शहर से जुड़े हुए हैं, तो ये है ग्वालियर के अंदर से, ग्वालियर से आ जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विक्रम पुरस्कार 2020 से सम्मानित परिधि जोशी। तो यहाँ पर क्वेश्चन पहला तो यही बन गया कि विक्रम पुरस्कार से सम्मानित हुई थी ये, इसके लिए हम यहाँ पर इनकी बात कर रहे हैं परिधि जोशी की। तो परिधि जोशी का अगर संबंध देखा जाए कि वो किस शहर से है, तो वो है इंदौर के अंदर से। परिधि जोशी कहाँ से है? इंदौर से है। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, सॉफ्ट टेनिस खिलाड़ी तुषिता सिंह, ये क्या है? सॉफ्ट टेनिस की खिलाड़ी है तुषिता सिंह। और तुषिता सिंह का अगर संबंध देखा जाए कि ये कहाँ से आती है, तो ये आते हैं भोपाल से। तो परिधि जोशी, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, परिधि जोशी को किस लिए जान रहे हैं हम? विक्रम पुरस्कार 2020 मिला था और इनका संबंध इंदौर से है। और सॉफ्ट टेनिस खिलाड़ी तुषिता सिंह का जो संबंध है वो भोपाल से है। एवरेस्ट फतेह करने वाले पर्वतारोही भगवान सिंह, एवरेस्ट फतेह करने वाले पर्वतारोही भगवान दास किस शहर के निवासी है? तो इनके बारे में भी ये याद रखना है कि एवरेस्ट को फतेह कर, फतेह करने वाले हैं ये भगवान दास जी, इसलिए हम इनको जान रहे हैं यहाँ पर। तो इनका जो संबंध है वो है भोपाल से। कहाँ से गाइस? भोपाल के अंदर से।
क्लियर हुआ। अब देखते हैं द्रोणाचार्य पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित, ये बहुत ज़्यादा एमपी क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार के बारे में पूछा जाता है। सम्मानित प्रशिक्षक योगेश मालवीय, यानी कि द्रोणाचार्य पुरस्-, द्रोणाचार्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित प्रशिक्षक योगेश मालवीय, इनका जो संबंध है ये किस जिले से है या ये किस जिले से आते हैं, ये हमसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो योगेश मालवीय जो है वो उज्जैन से बिलोंग करते हैं। अब यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित, सम्मानित सुनील डावर, यानी कि ये क्या है, एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है सुनील डावर जी को। और सुनील डावर जी को, अ, जो एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है तो इनके बारे में हमको बताना है कि किस शहर से आते हैं, तो ये आते हैं बड़वानी से। किस शहर से आते हैं ये? बड़वानी से आते हैं। मध्य प्रदेश हॉकी अकादमी के खिलाड़ी नीलकांत शर्मा, हॉकी अकादमी के खिलाड़ी नीलकांत शर्मा कहाँ के मूल निवासी है? इस तरीके से भी पूछा जाता है कि वो कहाँ के मूल निवासी है, वो किस जिले से आते हैं, वो किस शहर से आते हैं, तो हमको कंफ्यूज नहीं होना है कि ये क्या पूछ रहा है। तो ये आते हैं मणिपुर से। ये कौन से राज्य से है, ये कहाँ के हैं, तो ये मणि-, मणिपुर के हैं। यानी कि मध्य प्रदेश हॉकी अकादमी के खिलाड़ी है ये नीलकांत शर्मा और ये मणिपुर से आते हैं। क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, वर्ष 2020 के प्रभाष जोशी पुरस्कार से सम्मानित, यानी कि यहाँ पर 2020 का प्रभाष जोशी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है वैष्णवी कहर को। किसको किया गया है? वैष्णवी कहर को जो है, अ, 2020 के प्रभाष जोशी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और इनका संबंध किस जिले से है? तो इनका संबंध है उज्जैन जिले से। क्लियर हुआ। प्रसिद्ध पैरा तैराक दिव्यांग श्री सत्येंद्र सिंह लोहिया किस जिले से आते हैं? प्रसिद्ध तेरा पैरा तैराक, अ, दिव्यांग श्री सत्येंद्र सिंह लोहिया, सत्येंद्र सिंह लोहिया के बारे में भी आपने सुना होगा, काफी बार इनके ऊपर भी क्वेश्चन हमको एग्जाम में देखने को मिलता है। तो ये आते हैं भिंड जिले से। कहाँ से आते हैं? भिंड से। भिंड, मुरैना, दतिया ये ऊपर की साइड आ जाते हैं। मध्य प्रदेश राज्य स्तरीय मलखम्ब प्रतियोगिता 2020 में महिला वर्ग में चैंपियन ऑफ चैंपियन अवार्ड से सम्मानित शिवानी कलोरिया किस शहर से है? तो यहाँ पर देखिए इनका संबंध किससे है? मलखम्ब से। मलखम्ब प्रतियोगिता 2021 में बालिका वर्ग में चैंपियन ऑफ चैंपियन अवार्ड किसको दिया गया है? एक क्वेश्चन हमारा यहीं पर खत्म हो गया कि इनका संबंध किस खेल से। उसके बाद दूसरा है कि 2021 की जो मलखम्ब की प्रतियोगिता हुई थी उसमें बालिका वर्ग से चैंपियन ऑफ चैंपियन अवार्ड किसको मिला है? तो वो मिला है शिवानी कलोरिया को। और यहाँ पर हमसे जो है दो क्वेश्चन ये देखने के बाद में हम देखेंगे कि इनका जो संबंध है वो किस शहर से है, यह कहाँ की निवासी है, ये चीज हमसे पूछ रहा है। तो ये है उज्जैन से। इनका संबंध कहाँ से है? उज्जैन के अंदर से। क्लियर हुआ होगा आप तो।
हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश राज्य स्तरीय मलखम्ब प्रतियोगिता 2021 में बालक वर्ग में, वहां पर किस में था? बालिका वर्ग में, लेकिन यहाँ पर किस में है? बालक वर्ग में। ये यहाँ पर भी ये चीजें मलखम्ब, उसके बाद में चैंपियन ऑफ चैंपियन अवार्ड, और उससे किसको सम्मानित किया गया है? प्रणीत यादव। किसको सम्मानित किया गया है? प्रणीत यादव को। तो तीनों चारों चीजें हैं, इस क्वेश्चन को आप पढ़ेंगे, अगर आप बाद में PDF से रिवीजन भी करेंगे तो उसके अंदर यही आएगा कि तीनों चारों चीजें आपको एक साथ में रिवीजन हो जाएगी। और इनका संबंध कहाँ से है? तो इनका संबंध है भोपाल से। श्री शक्ति पटेल राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2021, श्री शक्ति पटेल राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2021 से, तो इनको कौन सा अवार्ड मिला है? राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2021 से सम-, सम्मानित किए गए हैं। और इनका संबंध किस जिले से है? तो इनका संबंध जो है वो मंडला जिले से है। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार जो जिनको मिला है 2021 का, श्री शक्ति पटेल जी को, और वो मंडला जिले से आते हैं। पद्मश्री से सम्मानित लीला जोशी, यानी कि पद्मश्री मिला है लीला जोशी जी को, और इनको पद्मश्री मिला है। तो अब इनके बारे में हमको ये जानना है कि ये कौन से जिले से आते हैं, तो ये आते हैं रतलाम जिले से। पद्म जोशी, पद्मश्री से सम्मानित लीला जोशी जी जो है ये रतलाम जिले से आते हैं। और अगर हम बात करते हैं कि ये कौन से साल का है, तो 2020 वाला मिला था, और इसमें 4 लोगों को मिला था टोटल, है ना, जिसमें से एक तो ये हो गए लीला जोशी जी। और लीला जोशी जी जो है ये किस, मतलब किस क्षेत्र से है, तो इनका जो क्षेत्र है वो है चिकित्सा का, है ना। तो लीला जोशी जी को पद्मश्री मिला, इनको किस क्षेत्र में योगदान में मिला, तो इनको चिकित्सा के योगदान में मिला है 2020 का। और ये किस जिले से आते हैं? रतलाम जिले से आते हैं। फिर हम देखते हैं कि जब 4 लोगों को मिला है तो एक ही हो गए, 3 और कौन है, तो एक और है नेमनाथ जैन। क्या नाम है उनका? नेमनाथ जैन। और वो उनका जो संबंध है वो किस क्षेत्र से है, तो व्यापार से है। तो हमको ऐसे याद रख लेना है कि जैन साहब है तो मतलब व्यापार से ही होगा, तो नेमनाथ जैन व्यापार से। अब दो और बचे, एक और है अब्दुल जफर। अब्दुल जफर जो है वो सामाजिक कार्य के लिए है, सामाजिक कार्य के क्षेत्र में उनका योगदान रहा है, इसलिए उनको पद्मश्री मिला है। और एक और है पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम नाम है, उनके पीछे कुछ सरनेम है, मुझे याद नहीं आ रहा है, पुरुषोत्तम याद रखना है। और उनका जो संबंध है वो कला के क्षेत्र से है। तो ये चीज़ हो गई पद्मश्री से रिलेटेड। और ये वीडियो था, मैं उम्मीद करूंगा कि आपको वीडियो जो है पसंद आया होगा। और एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए दिया हुआ है कि मध्य प्रदेश की विकास गाथा नामक पुस्तक जो है, यानी कि मध्य प्रदेश की विकास गाथा नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, इसके राइटर कौन है, इसका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में देंगे। उसके बाद में ये एक और वीडियो मैंने अभी एक दिन पहले ही अपलोड किया है जिसमें न्यू अपॉइंटमेंट लिया है, इस तरीके से उसमें क्वेश्चन दिए हुए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो को भी आप यहाँ पर क्लिक करके या इस प्लेलिस्ट में जाकर के आप इस वीडियो को भी देखना ना भूलें, ये कांस्टेबल के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। साथ ही दोस्तों इस चैनल के ऊपर आपको एक साइंस की प्लेलिस्ट मिलेगी, उस साइंस की प्लेलिस्ट को आप एक बार देखिए, एमसीक्यू फॉर्मेट में सारे क्वेश्चन है, एक एक उसके जो ऑप्शन है उसको पूरा डीप में बताया गया है, विद डायग्राम के माध्यम से बताया गया है, तो वो चीज़ भी आपको काफ़ी पसंद आएगी। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ वीडियो को शेयर करना ना भूलें।